भारत माता की जय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सेना को खुली छूट दी तो सेना ने आतंकवादियों के छक्के छुड़ा दिए। आतंक के गढ़ में घुसकर जिस तरह भारतीय वायुसेना ने अपने शौर्य का प्रदर्शन किया है, उससे आज हर देशवासी खुश है। देश भर में ढोल नगाड़ों की थाप सुनने को मिल रही है, मिठाइयां बांटने का दौर जारी है और पुलवामा हमले में शहीद हुए जवानों के परिवारों ने राहत महसूस की है। दूसरी ओर थलसेना जम्मू-कश्मीर सीमा पर पाकिस्तानी सेना की ओर से की जा रही भारी फायरिंग का मुंहतोड़ जवाब देने में लगी हुई है। वायुसेना भी पूरी तरह अलर्ट पर है और पाकिस्तानी सेना की ओर से किसी भी दुस्साहस का मुंहतोड़ जवाब देने के लिए पूरी तरह तैयार है। आइए आपको सबसे पहले लिए चलते हैं balakot और बताते हैं कि क्यों इसे निशाना बनाया गया। दरअसल यहां पाकिस्तान में जैश का सबसे बड़ा आतंकी कैंप है। balakot के कैंप को यूसुफ अजहर चलाता है। जैश ए मोहम्मद मसूद अजहर का रिश्तेदार है यूसुफ अजहर। सरकार के पास पुख्ता खुफिया जानकारी थी कि जैश ए मोहम्मद और हमलों की साजिश रच रहा था। balakot स्थित जैश का यह आतंकी कैंप आवासीय इलाके से दूर था। नागरिकों को नुकसान न पहुंचे इसको ध्यान में रखकर कार्रवाई की गई। घने जंगलों के बीच बने इस आतंकी कैंप में सुसाइड अटैक की ट्रेनिंग दी जाती थी। यहां सड़कों पर कई देशों के झंडे मिले हैं। कहा जा रहा है कि जैश का सरगना यहीं से देशों, कई देशों में आतंकी गतिविधियों की प्लानिंग करता था। खुफिया एजेंसियों द्वारा जारी किए गए डोजियर में मौलाना मसूद अजहर की गाड़ी अक्सर यहां आने की तस्वीरें भी हाथ लगी हैं। बताया जा रहा है कि मसूद अजहर और अब्दुल रऊफ जैसे आतंकी इस कैंप में आतंकियों को लेक्चर देते थे। इस कैंप के किनारे कुन्हार नदी भी बहती है, जहां आतंकियों को समुद्री हमले की ट्रेनिंग दी जाती थी। इन्हें पाकिस्तानी सेना के पूर्व अफसर ट्रेनिंग देते थे। आइए अब आपको बताते हैं कौन है यह यूसुफ अजहर। यूसुफ अजहर उर्फ उस्ताद गौरी के खिलाफ साल 2000 में ही इंटरपोल ने भी रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया था। बताया जाता है कि यह आतंकी कैंप मसूद अजहर के लिए यूसुफ ही चला रहा था। यूसुफ balakot के आबादी वाले इलाकों से दूर एक पहाड़ी पर आतंकी कैंप चला रहा था। भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी के पास बीते साल से इस आतंकी कैंप की जानकारी थी और यूसुफ की मौजूदगी कंफर्म होने के बाद ही इस हमले का आदेश दिया गया था। मसूद अजहर को छुड़ाने के लिए कंधार में एयर इंडिया के विमान आईसी एक सौ चौरासी का अपहरण करने वालों में भी यूसुफ शामिल था। बताया जाता है कि यूसुफ कराची में पैदा हुआ था और वो काफी अच्छी हिंदी भी बोलता है। भारत में भी हाईजैकिंग, आतंकवाद और किडनैपिंग जैसे केस में वो वांटेड है। साल 2002 में भारत ने पाकिस्तान को 20 आतंकियों की जो सूची सौंपी थी उसमें यूसुफ का भी नाम था। इधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज साफ कर दिया कि सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में आज सुबह सीसीएस की बैठक भी हुई, जिसमें वायुसेना की ओर से किए गए हमले का पूरा जायजा लिया गया और देर शाम को विदेश मंत्री सुषमा स्वराज ने एक सर्वदलीय बैठक में विभिन्न दलों के नेताओं को इस पूरे मामले की जानकारी दी। भारत ने साथ ही पाकिस्तान में जैश ए मोहम्मद के सबसे बड़े आतंकी शिविर पर किए गए हवाई हमले के बारे में सभी प्रमुख देशों के राजदूतों को भी जानकारी दी। और इस बैठक के बारे में बताया गया है कि विदेश सचिव विजय गोखले और दूसरे सचिवों ने अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन समेत विभिन्न विभिन्न देशों के राजदूतों को जानकारी दी। यह माना जा रहा है कि गोखले ने पी फाइव देशों के राजदूतों को जानकारी दी। श्रीलंका, मालदीव, अफगानिस्तान, भूटान, तुर्की और इंडोनेशिया के दूतों को भी हवाई हमले के बारे में जानकारी दी गई है। गोखले से मुलाकात के बाद dean of diplomatic corps in India Hans Dannenberg ने कहा, हमें खुशी है कि भारतीय सरकार ने हमें जो हुआ उसके बारे में त्वरित और सुविज्ञ तरीके से जानकारी दी। हम अपनी राजधानियों को इस बारे में जानकारी दे रहे हैं और हमारी राजधानी तय करेंगी कि इस पर क्या राय बनानी है। उन्होंने कहा कि जानकारी है कि उन्होंने नागरिकों या पाकिस्तानी सैन्य प्रतिष्ठानों को प्रभावित नहीं किया। इस बीच पाकिस्तान के रक्षा मंत्री का बड़ा बयान आ रहा है कि उनकी वायुसेना भी तैयार थी, लेकिन अंधेरे के कारण मुश्किल हुई। उन्होंने कहा कि अगर फिर ऐसा हमला हुआ तो हम जवाबी कार्रवाई करेंगे। देखिए, एक परमाणु संपन्न अपने आप को जो देश बताता है उसके रक्षा मंत्री का यह बयान देखिए। दरअसल भारत की कार्रवाई के बाद से पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अपने ही देश में घिर गए हैं। इमरान पाकिस्तान की पूर्व विदेश मंत्री हिना रब्बानी खार ने इमरान खान पर जोरदार हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि देश में इमरजेंसी जैसे हालात हैं, इमरान खान को संसद में आकर जवाब देना चाहिए। भारत की कार्रवाई को लेकर पाकिस्तान की संसद में भी आज हंगामा हुआ। संसद में इमरान खान शेम शेम के नारे लगे। इसके अलावा इमरान खान मुर्दाबाद के भी नारे लगे। इससे पहले भारत सरकार की ओर से जारी बयान में कहा गया कि इस कार्रवाई में किसी नागरिक या सेना को निशाना नहीं बनाया गया है, बल्कि एयरफोर्स का टारगेट जैश के ठिकाने थे। विदेश मंत्रालय की ओर से विदेश सचिव विजय गोखले ने कहा कि 14 फरवरी को पाकिस्तान स्थित आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद ने पुलवामा में आतंकी हमला किया था, जिसमें हमारे 40 जवान शहीद हुए थे। गोखले ने कहा कि इससे पहले पठानकोट में भी जैश की तरफ से आतंकी हमला किया गया था। यही नहीं, पाकिस्तान हमेशा इन संगठनों की अपने देश में मौजूदगी से इनकार करता आया है। पाकिस्तान को कई बार सबूत भी दिए गए, लेकिन उसने आतंकी संगठन के खिलाफ कोई कार्रवाई की ही नहीं। लेकिन पाकिस्तान आतंकी के साथ साथ बड़ा अजीब देश भी है। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान ने भारत के द्वारा की गई Air Strike को गलत बताया है। पाकिस्तानी विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी को सुनिए, वो कहते हैं कि भारत सरकार के द्वारा किए जा रहे दावे गलत हैं। उन्होंने कहा कि जिस जगह पर कार्रवाई का दावा किया जा रहा है वह दुनिया के लिए खुला है। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने कहा है कि बुधवार को प्रधानमंत्री इमरान खान ने सुरक्षा कमेटी की बैठक बुलाई है। पाकिस्तानी सरकार ने एक तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया है जो इस मसले पर पूरी रिपोर्ट तैयार करेगी। और उन्होंने बताया कि पाकिस्तान की संसद का एक विशेष सत्र भी बुलाया गया है। इमरान खान ने कहा है कि भारत ने अनावश्यक आक्रामकता दिखाई है जिसका पाकिस्तान सही वक्त और सही जगह पर जवाब देगा। इमरान खान ने सुरक्षा बलों और पाकिस्तान की जनता को हर तरह के हालात के लिए तैयार रहने को भी कहा है। लेकिन आज की इमरान खान की बैठक में शामिल लोगों के चेहरे आप देखिए कि किस तरह वो समीक्षा कर रहे हैं या हर चेहरे पर मातम छाया हुआ है। बहरहाल पाकिस्तान ने इस तरह की भी खबरें हैं कि हमला जहां पर हुआ है, जिस स्थल पर हुआ है, वहां पर लीपा पोती का काम शुरू कर दिया है ताकि दुनिया को ये दिखाया जा सके कि भारत की कार्रवाई का कुछ असर नहीं था, वो जो बम गिरे भी हैं वो उनका कोई असर नहीं हुआ है। और पाकिस्तान दरअसल जो पाकिस्तान की सरकार है, पाकिस्तान की अवाम को ये संदेश देना चाहती है कि हमला कुछ हुआ ही नहीं है, इसलिए हमें जवाब देने की जरूरत नहीं है। शायद पाकिस्तान घबरा गया है, डर गया है, जो भारत के पर अगर उसने कोई पलटवार किया तो उसके बाद भारत जो पलटवार करेगा वो शायद पाकिस्तान को तबाह कर देगा। पाकिस्तान को इसी बात का डर है, इसीलिए वहां लीपापोती का खेल भी चल रहा है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगली जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। अगले वीडियो में हम आपके साथ फिर जुड़ेंगे इस मुद्दे पर और ताजा अपडेट्स के साथ।